अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ कलर्स इन Canada से फरिया और आज आपको दिखा रही हूँ ब्रैंटफोर्ड में जो हम लोगों ने घर ख़रीदा था। तो काफ़ी दफ़ा तो आपको लाइव पे दिखाया, लेकिन अभी मैंने कहा ज़रा एक दफ़ा नए की लुक दिखाने से पहले आपको दोबारा से ज़रा पुराना दिखा दूँ, क्योंकि काफ़ी लोग पेज पे नए होते हैं तो उनको पता नहीं चलेगा। तो चलें एक दफ़ा दोबारा से आपको ज़रा पुराना दिखाते हैं और फिर जो है वो एक दो दिनों में आपको नया घर जो है वो देखने को मिलेगा। तो ये इस तरह ये जी सारा ब्रिक का घर है और डिटैच हाउस है, लेकिन कलर इन्होंने बहुत इसको चॉकलेट ब्राउन करके इतना डार्क किया हुआ था जिसकी वजह से वो घर की एक लुक नहीं बन पा रही थी। तो अभी आगे आपको वीडियो में पता चलेगा कि हमने कलर कौन सा चेंज किया। इसी तरह बाहर भी ये वुड का कलर ही छोड़ा हुआ था, सामने ये जालियाँ लगाई हुई थी जो कि प्राइवेसी होती है, लेकिन हम लोगों ने इसको चेंज किया। स्टॉर्म डोर लगाया हुआ था और यहाँ पर जो है वो वॉल्स की हुई थी ग्रे कलर की और फ्लोरिंग दी हुई थी ब्राउन कलर की। ये भी थोड़ा सा मत स्ट्रेंज लग रहा था, तो आगे आपको देखने को मिलेगा कि हमने क्या किया। और अंदर आते ही यहाँ पर बहुत बड़ी ये कबर्ड दी हुई थी जिसके डोर्स भी नहीं थे और वो बिल्कुल ही ओपन थी और उसकी वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा रास्ता ब्लॉक हो रहा था ऊपर जाने के लिए और जी आ, अंदर आने के लिए दोनों साइड को वो काफ़ी ब्लॉक कर रही थी। तो वो भी हम लोगों ने यहाँ से चेंज किया है, कलर्स चेंज किए हैं और ये हमारा सामान भी पड़ा हुआ है। जब हम वहाँ पर मूव हुए काम करने के लिए तो साथ साथ अपना सामान भी लेके गए थे। और यहाँ पर आगे आ जाए तो किचन है और किचन में भी इन्होंने कोई वो पेंट नहीं किया हुआ था। आ, उसी तरह ही वुड के कलर की कैबिनेट्स थी सारी, ब्लैक कलर का काउंटर टॉप था और वाइट अप्लाइंसेस थी और नीचे टाइल्स दिए हुए थे। अच्छा खासा किचन का साइज़ था और बहुत इम्प्रूव हो सकता था, जो कि आगे आपको नज़र आएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ से साथ ही जो है वो पाउडर रूम है और इसमें भी जो है वो छोटी वैनिटी लगी हुई थी और वॉलपेपर लगा हुआ था जो कि कोई कलर मैच नहीं कर रहे थे। तो ये चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ी। ये कबर्ड है जिसका भी आपको बता रही हूँ। फिर यहाँ से स्टेयर्स जो हैं उनको बहुत डार्क ब्लैक सा कलर किया हुआ था और स्पिंडल्स जो थे वो वाइट वुडन दिए हुए थे। तो यहाँ पर हमें ये भी चीज़ें चेंज करनी पड़ी। फिर ऊपर आते हैं तो यहाँ पर जो है वो हार्डवुड फ्लोरिंग की हुई थी जो कि मेरे ख़्याल से बहुत ही पुरानी थी, कहीं से कलर्स उसके फेड हुए हुए थे। तो और बाथरूम में जो है वो कलर ब्राउन किया हुआ था, टाइल्स दी हुई थी और बहुत पुराने ज़माने का जो है वो यहाँ पर टब दिया हुआ था। वैनिटी जो है वो अच्छी कंडीशन में थी, लेकिन बाकी ये जो है वो कलर और फ्लोरिंग जो है टाइल्स जो है वो थोड़ी सी पुरानी थी।
ये थ्री बेडरूम हाउस है, लेकिन रूम साइज़ जो है वो बहुत बड़े हैं। जो नीचे बाथरूम में वॉलपेपर दिया हुआ था, वही यहाँ पर ऊपर जो है वो मास्टर बेडरूम में भी दे दिया था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी मैच नहीं करी थी। अभी जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा, वॉल बिल्कुल डिफरेंट है और नीचे हार्ड फ्लोर का कलर बिल्कुल डिफरेंट है। कबर्ड्स ऐसी दी हुई थी कि जिसके अंदर कोई चीज़ नहीं थी और इनफैक्ट डोर्स भी उतारे हुए थे और केबल्स थी बहुत ज़्यादा और जी आ, फिर हम लोगों को यहाँ पर डोर्स देने पड़ेंगे और ये चीज़ें जो हैं वो सारी चेंज करनी पड़ेंगी। अंदर अलमारियाँ जो हैं वो साइज़ बहुत बड़े हैं, लेकिन उसकी जो वुड लगा दी और इस तरह के फट्टे से लगा दिए तो वो एक जो है वो अच्छी लुक नहीं दे रहे। ये है जी सेकंड रूम और इसका कलर येलो किया हुआ है और यहाँ पर भी सेम जो है वो डोर नहीं है, कर्टन दिए हुए हैं। तो अब ये जो है वो काफ़ी, ये देखिए हालत जो है वो इनकी इतनी अच्छी नहीं थी कबर्ड्स के अंदर से, तो ये भी सारा हमें चेंज करना पड़ेगा। ये पुराने ज़माने के जो हैं यहाँ पर ये इन्होंने बटन्स भी दिए हुए हैं जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे थे, लेकिन अभी अगर घर सारा चेंज करना है तो फिर ये चीज़ें भी चेंज करनी पड़ेंगी। ये आगे जी थर्ड बेडरूम, ये भी काफ़ी बड़ा है साइज़ का और इस घर की अच्छी बात है कि यहाँ पर बेडरूम जो है वो बहुत स्पेशियस, बहुत बड़े साइज़ के थे, वरना यूजुअली ये होता है कि कमरों के साइज़ जो है वो बहुत छोटे हो जाते हैं या एक बहुत बड़ा दे दिया जाता है और बाकी दो जो है वो ज़रा तीसरा दूसरा जो है वो नॉर्मल और तीसरा बहुत ही छोटे साइज़ का दिया जाता है। तो ये लुक है जी ऊपर की यहाँ पर और ये स्टेयर्स जो आपको मैंने बताई है कि यहाँ पर सारे जो हैं वो वुडन स्पिंडल्स दिए हुए हैं। ये सारा नीचे आ गया मेन फ्लोर और यहाँ से ही जो है वो नीचे जाने का रास्ता है राइट साइड की तरफ। ये नीचे बेसमेंट का आ गया रास्ता और पहले रास्ता जो था वो बाहर से था, लेकिन वो बहुत छोटा, तो इसलिए इन्होंने घर के अंदर से जो है वो एक रास्ता दिया है। अच्छे साइज़ की यहाँ पर विंडोज़ हैं, फोर विंडोज़ हैं, लेकिन बेसमेंट की हालत जो है वो इतनी अच्छी नहीं थी कि यहाँ पर जो है वो बहुत सारे रूम्स बनाए हुए थे, कारपेट थी, कलर्स ऐसे थे और बहुत डार्क थी। रूम पे रूम बनाने की वजह से भी ये देखिए यहाँ पर ये पूरा एक रूम बनाया हुआ है और उसको इतना डार्क ब्लू कलर किया हुआ है जिसकी वजह से वो और ज़्यादा कंजस्टेड लग रही है। ये साथ इसके जो है वो छोटी सी क्लोजेट दी हुई है ताकि यहाँ पर आप अपना जो है वो रख सके सामान वगैरह भी। वॉशर ड्रायर जो है वो भी जो है वो वर्किंग कंडीशन के नहीं थे। यहाँ साथ ही जो है वो फर्नेस वगैरह भी है और जो है ये एक और रूम था यहाँ पर। तो मेरे ख़्याल से तीन जो हैं वो यहाँ पर रूम दिए हुए हैं और हर एक का डिफरेंट कलर ब्राउन, कोई ब्लू, कोई ग्रे इस तरह किया हुआ है। तो अब ये भी सारे जो है वो चेंज करने पड़ेंगे और हमें एक ही कलर के साथ जाना पड़ेगा और ये जो डोर्स हैं, ये जो वॉल्स हैं, ये सारी निकालनी पड़ेंगी ताकि एक ओपन कॉन्सेप्ट बन जाए। और ये देखें इसकी सीढ़ियाँ और वॉल्स जो हैं वो काफ़ी हालत जो है वो नीचे बेसमेंट की काफ़ी ख़राब थी। बाकी ऊपर घर इतनी बुरी कंडीशन में नहीं था, लेकिन बेसमेंट जो है वो हमें सारी जो है उस पर काफ़ी वर्क करना पड़ेगा। यहाँ से पीछे जाने का रास्ता है और ये बहुत खूबसूरत डेक बना हुआ है यहाँ पर, जहाँ पर आराम से बैठ के अपनी चाय कॉफ़ी पी सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा पेंट वर्क माँगता है, वॉल्स जो है वो सारी चेंज होंगी, कलर चेंज होगा। और ये सामने है जी शेड बनाया हुआ है इन्होंने, लेकिन इसकी भी काफ़ी हालत जो है वो अभी बुरी है, तो इसको भी ठीक करना पड़ेगा। साथ साथ जो है वो कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत अच्छी कंडीशन में है अंदर जो है, और जो कुछ हैं जैसे बेसमेंट है, ये बाहर के एरिया है, ये जो है ये ज़रा टाइम कंज्यूमिंग है, इन पे हमें थोड़ा सा काम करने में टाइम लगेगा। तो ये थी घर की लुक। मैंने कहा एक दफ़ा आपको पुराना सारा दिखा दूँ ताकि जो अभी हम लोगों ने चेंजिंग्स की हैं, इसमें जो कलर्स चेंज किए हैं तो वो सारा आपको फिर समझ आएगा कि अब हम लोगों ने क्या क्या चेंजिंग्स की हैं। बाहर ग्रास बहुत खूबसूरत है, लेकिन अभी जो है वो नेक्स्ट जो आप देखेंगे उसमें थोड़ा सा मौसम चेंज हो गया है। तो चलें नेक्स्ट टाइम फिर आपको नई वीडियो के साथ मिलते हैं। तब तक टेक केयर, बाय, बी।